अगले कॉलर है मध्य प्रदेश से स्वाती जी स्वागत है आपका हलो नमस्कार जी नमस्कार मैं जी हकीम साथ कैसे हैं में टीकन स्वाती जी बताईए क्या सेवा करूँ आपकी जी पहले तो बहुत-बहुत मुबारक बात सिर्फ आपकी दवाईयों की वज़े से और आपके कैसे हैं जी देखे बहुत समय से मेरे में चहरे पर काफी पिंपल्स थे और मेरे डाइजेशन भी ठीक नीथा पेट में कैस बगएरा बनती थी तो फिर मैं तो आपके उस बिन मैंने शो देखा तो आपने पीके सज़ेस्टिया और मैंने वह दवाई खाई जिसकी वज़े स नहीं हो पारा था तो इसके ले मैं बहुत बहुत शुकर गजार हूँ आपकी सिर्फ आपकी बचा यह बताये कि मम्मी है आप की जी बिलकुर मही तरह से उन्हें मुबारक बात दीजे और इसके जो भी आप जो भी आप मुझ سے सवाल पूछते है स्वाती जी मैं इमानदारी से जवाब देता हूँ अगर मैंसे जायतर लोगों को फाइदा हो जाता है किसे को फाइदा नहीं हो तो मैं जिम्मेदार नहीं हमारी अपनी कम्यां भी होती है कोई हमारा कहना नहीं मानता मतलब मैं कहता हूँ कि ये मत करना और ये करना तो एक तो मैं ज़्यादा पावंदिया नहीं लगाता और जब से मैं कहता हूँ कि आप महनत नहीं कर दो महनत करने शुरू करते हैं तो मेरी तरह से सबसे ज़्यादा मुबारकबाद आपकी मम्मी को क्योंकि इस रिष्टे से आप से और मुझसे ज़्यादा आपकी मम्मी खुश होंगी किसी बच्ची के चेहरे की वज़े से या पिंपर्स की वज़े से रिष्टा कैंसिल होना ये उसके लिए बड़ी शर्म की बात होती है लेकिन उसके माबाप बहुत तरबते हैं कि इसे इलाज मिल जाया कि मेरी बच्ची अच्छी हो जाया तो आप समझ नहीं सकते के वो कित्ती खुश होंगी और आप कहीं आसपास के होते तो मैं आपकी शादी में भी आता है बहुत मुबारक और मेरे सलाम कहीं मम्मी को ऐसे ही हकीम सहाब की तजर्बे का फायदा उठाने के लिए हमारे चैनल हकीम सुलिमान खान को सबस्क्राइब करें और बेल बुटन को दबाना ना भूलें ताकि हकीम सहाब के घरेलों उसकों से जादे से जादा आप फायदा उठा सकें